नमस्कार दोस्तों, आज की इस छोटी सी वीडियो में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है और इसे मनाने के पीछे का उद्देश्य क्या है, यानी राष्ट्रीय युवा दिवस क्यों मनाया जाता है, इन दोनों प्रश्नों के बारे में आपको जानकारी देंगे। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम जानते हैं कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है। ऑप्शन ए 11 जनवरी को, ऑप्शन बी 12 जनवरी को, ऑप्शन सी 13 जनवरी को, ऑप्शन डी 14 फरवरी को। तो दिए गए ऑप्शंस के आधार पर बताइए कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है। अगर आप इस प्रश्न के उत्तर के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बता देते हैं कि इसका सही उत्तर 12 जनवरी होता है, यानी option number B right answer होता है। यानी क्वेश्चन को एक बार फिर से सुने कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है। ऑप्शन ए 11 जनवरी, ऑप्शन बी 12 जनवरी, ऑप्शन सी 13 जनवरी और ऑप्शन डी 14 जनवरी। तो इसमें से ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, यानी 12 जनवरी इसका सही उत्तर होगा। कहने का मतलब है कि राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है और यह आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है। इसके अलावा दोस्तों अब हम बात करते हैं कि राष्ट्रीय युवा दिवस क्यों मनाया जाता है, यानी इसे मनाने के पीछे इसका उद्देश्य क्या है, आइए इस बारे में भी जानते हैं। देश के बेहतर भविष्य के लिए युवाओं की सहभागिता बढ़ाने की संकल्प का अवसर के रूप में इस राष्ट्रीय युवा दिवस को मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद जी का जन्म 12 जनवरी अठारह को हमारे कोलकाता में हुआ था और इसी दिन स्वामी विवेकानंद की जयंती और राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों अब हम बात करते हैं कि प्रथम rashtriya yuva diwas kab मनाया गया था। दोस्तों प्रथम राष्ट्रीय युवा दिवस की अगर बात करते हैं तो वह 12 जनवरी उन्नीस को पहली बार मनाया गया था, यानी 12 जनवरी उन्नीस को पहली बार राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया था और यह आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है। इसके अलावा दोस्तों इन सभी जानकारी को एक बार हम फिर से रिपीट कर लेते हैं और हमारा पहला क्वेश्चन होगा कि rashtriya yuva diwas kab मनाया जाता है, तो इसका उत्तर होगा 12 जनवरी को। दूसरा क्वेश्चन है राष्ट्रीय युवा दिवस क्यों मनाया जाता है? देश के बेहतर भविष्य के लिए और युवाओं की सहभागिता बढ़ाने के संकल्प का अवसर के रूप में राष्ट्रीय युवा दिवस को मनाया जाता है। नंबर थ्री क्वेश्चन होगा प्रथम rashtriya yuva diwas kab मनाया जाता है, तो इसका सही उत्तर होगा 12 जनवरी उन्नीस को। तो राष्ट्रीय युवा दिवस के इस क्वेश्चन को आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है क्योंकि यह कई एग्जामों की दृष्टि से आपके लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है। अगर जानकारी उपयोगी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।